नमस्कार स्वागत है आपका आप देख रहे हैं दानी उस और मेरानी गुपता आपके साथ सिदेत और पार लोग सभा से जुड़ी हुई इस वक्त की बड़ी अपडेट सामने आ रही है दरसल बीजेपी पूरी तरीके से मिशन दोहजार चोबीस को ले करके तयारियों में ज बीजेपी के चाड़क के कहे जाने वाले आमिर्शा और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने भी इस मिटिंग में शुरकत की और इसी के साथ ही तमाम पदादिकारियों को जीत का मंतर दिया है और कहीं न कहीं ये लक्ष रखा गया है कि दोहजार चौबीस में चार सो सीचे पार होनी चाहिए आपको बता दे कि मिशन दोहजार चौबीस को लेकर के बीजेपी का महामंधन खत्म हो चुका है यानि कि ये बैठा कब खत्म हो चुकी है लेकिन सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर सामने आ रही है कि ग्राम अंतरी अमिर्शा ने सीधे तोर पर अधिकारियों को ये निर्देश दिया है कि दोहजार चौबीस में ऐसी एतिहासे जीत हासल करनी है कि विपक्ष इसको लेकर के दस बार सोचने को मजबूर हो जाए यानि कि सीधे तोर पर ये कहना गलत नहीं होगा कि दोहजार चौदर और दोहजार उन्नीस तो छोड़िय दोहजार चौबीस को लेकर के बीजपी ने बड़ा अक्शन प्लान तयार कर रखा है बड़ा चक्रव्यू बना रखा है कि कैसे वो 400 की सीटे पार करेंगे और कहीं न कहीं जिस तरीके से दूसरी और अगर हम विपक्ष की बात करें तो इस वक्त पूरा का पूरा इंडिया लाइन्स बनाई है और इसके दम पर वो इस बार केंद्र से मुदी सरकार को हटा देंगे सत्ता से हटा देंगे लेकिन दूसरी और अगर हम इसी इंडिया लाइन्स की बात करें तो इनके नेताओं की आपस में ही पढ़ते हुई ने दिखाई दे रही है फिर चाह 2023 में प्रदर्शन किया है उसके बाद से बीज़पी का मनोबल और भी जादा बढ़ चुका है खासकर अगर हम बात राजस्थान च्छतीस गड़ और मध्य प्रदेश में हुई जीत के बारे में बात करें तो यहाँ पर तो बीज़पी ने तमाम रिकॉर्ड धोस्त करते दरसल आपको बता दें कि अगले साल होने वाले लोगसभा चुनावों की तयारियों और कारगरमों की रूप रेखा तै करने के लिए शुकरवार को शुरू हुई बारती अजुन्था पार्टी की रास्तिय पदादीकारियों की दो दिनों की बैठक आज समाप्थ हो गई ह बैठक दिली में पार्टी के केंद्रियक कार्याले में आयुजित की गई थी सूत्रों के मताबिक बैठक में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कारेकरताओं से लोगसभा चुनाव की तयारी करने मिशन दोहजार चौबीस के लिए कमर खसने और जीत का मंत्र भी दिया ह दरसल सूत्रों के मताविक बीजपी पुरेदेश में महिला, युवा, किसान और गरीबों को पार्टी से जोडने के लिए अभ्यान चुलाएगी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जनवरी में देश भर के युवाओं को सम्मोदद भी करेंगे बीजपी ने लोग सबाचुराओं में 35 करोड वोट पाने का लक्ष रखा है इसके तहट विबिन योजनाओं के 7 करोड लाभार्थी तक पहांचने की रणनीती बनाई गई है वहीं दूसरी और आयोध्या में 22 जनवरी को राम मंदर की प्राण प्रतिस्ठा के दिन सब ही बीजपी कारिकरता अपने अपने इलाके में मंदर में पूजन और लाइप रसारण की विवस्था भी करेंगे दरसल 22 जनवरी के बाद हर राज जिसे ट्रेन के जरीए लोगों को आयोध्या ले ज़ाकर भगवान श्रीराम के दर्शन कराए ज़ाएंगे पार्टी कारिकरताओं से कहा गया है कि राम मंदर से जड़ी जानकारी सोशल मीडिया प्लेट फॉर्म पर ज़ाद से ज़ादा शेयर करें और लोगों से इसको ले करके चर्चा भी करें ताकि अधिक से अधिक जो लोग हैं वो राम मंदर के सभ्यान से कनक्ट हो सके बता दे कि बीज़पी ने कारिकरताओं से बूथ लेवल पर हर एक मदाता के संपर्क में रहने को कहा गया है और साथ ही ये भी कहा गया कि कारिकरता अपने अपने बूथ के मदाताओं के घर जाकर उनसे मिले भारत की बढ़ती वैश्मिक ताकत और योशनाओं के बारे में लोगों को बताएं बीज़पी की नजरे 2024 के लोग सबाचुनाओं में भारी जीत हासल करने पर ठीकी है और इसके मद्द नजर पियम मोदी ने संगठन के प्रमुक नेताओं से पार्टी का वोट प्रतिशत 10 फीसदी बढ़ाने की दिश्रा में काम करने को भी कहा है बैठा के समापन दिन पर पार्टी के रास्ट्य पनारिकारियों और प्रदेश अध्यक्षों को संबोधित करते हुए ग्रा मंत्रे हमें श्रा ने कहा कि बीज़पी का प्रदर्शन ऐसा होना चाहिए कि विपक्ष स्थब्द हो जाए विपक्षी गडबंधन इंडी एलाइन्स और बीज़पी के बीच सीधी लड़ाई के संभावना के बीच पियम मोदी ने पार्टी कारेकरताओं से आने वाले लोकसवा चिनाओं में 2019 के चुनाओं की तुलना में पार्टी के वोट शेयर में बढ़हौतरी की बात का आवाहन भी किया है आपको बता दे कि संद 2019 के चुनाओं में बीज़पी को 37 फीसदी से अधिक वोट मिले थे जबकि उसके नित्रत वाले इंडीये को करीब 45 फीसदी वोट मिले थे वहीं अगर हम बात साल 2014 के चुनाओं की करें तो केंदर में सत्ता में आने के बाद से बीज़पी ने विदानसवा चुनाओं में अपने वोट प्रतिशत को 50 फीसदी तक बढ़हने के लिए लगातार प्रयास किया है और कुछ चुनाओं में उसे सफलता भी हासिल हुई है इस दोरान बैठक में ग्रामांत्री अमिशा ने हाल ही में मद्य प्रदेश विदानसवा चुनाओं में बीज़पी के प्रदर्शन का उलेख भी किया और 50 फीसदी वोट हासल करने के लक्ष के लिए राज संगठन की सराहना भी किया सूत्रो ने बताया कि मोदी की तरह अमिशा ने भी चुनाओं में संगठन की प्रमुकता को रेखांकित किया और कहा कि पार्टी को इतनी भारी जीत मिलनी चाहिए कि विपाक्ष से चुनाती देने से पहले कई दफा सूचे सूत्रो ने कहा है कि पार्टी के शिर्ष नितरत्व ने जीत के लिए सीट संख्या पर कोई विशस्ट लक्ष नरधारत नहीं किया लेकिन ऐसी जीत सुनिश्ट करने पर जोड़ दिया है जो 2019 के प्रदर्शन से भी और भी जादा बड़ी हो बीज़पी ने पिछले आम चिनावों में 543 सदस्य लोग सभा की 303 सीटे हासिल की थी आपको बता दे कि बैठक में हाल ही कि विदान सभा चिनावों में बीज़पी की बड़ी जीत की भी प्रशन सा की गई है राजस्तान 36 गड़ और मध्य प्रदेश के अध्यक्षों ने जीत पर अपने विचार भी रखे इस दोरान बीज़पी ने मध्य प्रदेश काई के अध्यक्ष विष्णू दत शर्मा ने एकस पर एक पोस्ट में कहा कि नई दिल्ली में आयोजित बीज़पी की दो दिवसिये रास्टिय पतादिकारी बैठक में शामिल हुआ इस आवसर पर मध्य प्रदेश के विदान सबाचनाओं में बीज़पी संगठन द्वारा किये गए विबिन नवाचारों वा प्रतेइक बूत पर इंक्यावन फीसदी वोट पाने की गतिवीडियों के बारे में जानकारी भी साजा की कई न कई अगर बीज़पी के रड़नीती की बात करें तो बीज़पी जो है वो बूत लेवल तक अपने कारेकरताओं से संपर्क साथती है ताकि इसका जो प्रमार है वो उन्हें एलेक्शन में सीधे तोर पर मिले लेकिन अगर हम दूसरी और विपक्षी पार्टियों की बात करें तो यह बहुती लेवल पर बहुत सारी मिटिंग्स करते हैं रड़नीती बनाते हैं लेकिन यह जमीनी इस तर पर जो कारकरता होते हैं वो उससे नहीं हो पाते हैं और उसके investir आप यह जो बूस लेवल की रड़नीती होती है वो प्रतेए नागरेक तक नहीं पहुँच पाती है और कहीं न कहीं यही मेन वज़ा होती है जिस कारण विपक्ष को हार का सामना करना पड़ता है अला कि इन चीजों को ले करके कई बार विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी कॉंग्रिस को आगा किया गया कि वो अगर बूथ लेवल तक जा करके का चुनाओ भी हम उठा करके देखे तो बीजोपी यहां पर पूरी तरहीके से मैनत करती है कारेकरताओं का एक पूरा का पूरा हुजुम होता है जो कि बीजोपी के लिए काम करता है वहीं अगर हम कॉंग्रेस की बात करें या फिर अन्य विपक्षी दलों की बात करें तो व चलाल अस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं धन्यवाद